सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके YouTube channel my IGNOU solution में। एंड मैं प्रेरणा सिंह आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी BTMC 134 उद्यमिता और लघु व्यवसाय के फ्री सॉल्व असाइनमेंट 20 से इक्कीस तक के लिए, यानी कि जिन स्टूडेंट्स ने जुलाई 2020 में एडमिशन लिया है, ये असाइनमेंट केवल उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर आपको इन असाइनमेंट का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप कीजिए, व्हाट्सअप नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। एंड अगर आप चाहें तो जब मैं जब मैं आपको असाइनमेंट दिखाऊं तो आप वीडियो को पॉज करके उन सॉल्व असाइनमेंट को आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो आने वाली वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं अपना सॉल्व असाइनमेंट। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, उद्यमिता और लघु व्यवसाय के। तो स्टूडेंट्स, आपके जो असाइनमेंट होते हैं वो आपके कुल 100 अंक के होते हैं। 100 अंक में से आपको आपके असाइनमेंट में अंक मिलते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको आपकी जो असाइनमेंट है तीन भाग में बटे हुए मिलेंगे। जैसे कि पहला भाग है आपका दत्तकार्य ए, ठीक है, दत्तकार्य ए, इसमें एक नोट लिखा है, निम्नलिखित में से प्रत्येक प्रश्न के उत्तर लगभग 500 शब्दों में दें। यानी कि जब आप दत्तकार्य ए के प्रश्नों के उत्तर जब आप लिखेंगे तो आपको पाँच आपको 500 शब्दों में इनके उत्तरों को लिखना है। और फिर बात करें दत्तकार्य बी की, तो आपको इन जब आप इन प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे बी के, तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको 250 शब्दों में आपको लिखने हैं। और आपको दत्तकार्य बी में आपको तीन प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। और लास्ट है आपका दत्तकार्य सी, यानी कि आपका सेक्शन सी, इसमें आपको कुल पांच प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे और सभी प्रश्नों के उत्तर आपको 100 शब्दों में देने हैं। और जैसे कि आपने देखा सभी प्रश्नों के आगे उनके अंक भी बता रखे हैं कि कौन सा प्रश्न कितने अंक का है। तो स्पेशली आप ये सब चीजें ध्यान में रखकर ही अपने आंसर को लिखें और जितनी वर्ड लिमिट आपसे बोली गई है उतनी ही वर्ड लिमिट में अपने आंसर आप लिखें। तो चलिए अब इनके आंसर्स हम देख लेते हैं। सो स्टूडेंट, फर्स्टली मैं आपके साथ दत्तकार्य ए के प्रश्न उत्तर आपके साथ डिस्कस करूंगी। निम्नलिखित में से प्रत्येक प्रश्न के उत्तर लगभग 500 शब्दों में दे। तो आपका तो आपका पहला प्रश्न है, उद्यमिता के आयाम से आपका क्या तात्पर्य है? उद्यमिता के विभिन्न आयामों का वर्णन करें।
और आपका दूसरा प्रश्न है, रचनात्मकता और नवोन्मेष के अवरोधों को स्पष्ट करें। आप अपने संस्थान में रचनात्मकता को किस प्रकार बढ़ावा दे सकते हैं? तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप चाहें तो आप वीडियो को पॉज करके आप इन प्रश्नों के उत्तर आप लिख सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरीके से हमने जो उत्तर है वो यहाँ पे अपना लिखा है। अपने शब्दों को देखकर जितने शब्द बोले गए हैं उतने ही शब्दों में अपने उत्तर को यहाँ पे हमने लिखा है। तो ये देखिए, और यहाँ से आपका शुरू होता है दत्तकार्य बी यानी कि सेक्शन बी। तो दत्तकार्य बी के जब आप प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे तो आपको 250 शब्दों में इन प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। तो आपका प्रश्न तीसरा है आपका, जोखिम प्रबंधन से आपका क्या तात्पर्य है, जोखिम प्रबंधन के उद्देश्यों को स्पष्ट करें। फिर है आपका प्रश्न चौथा, उद्यमी कौन होता है, उद्यमी और उद्यमिता के बीच के अंतर को स्पष्ट करें। और यहाँ से आपका तीसरा दत्तकार्य सी आपका स्टार्ट होता है, जिसमें आपको सौ शब्दों में इन प्रश्न के उत्तर आपको देने हैं। तो प्रश्न छह है आपका, किसी व्यवसाय की वित्तीय व्यवहार्यता के विश्लेषण में लाभ अलाभ विश्लेषण, ब्रेक इवन एनालिसिस की प्रासंगिकता का विस्तार से वर्णन करें। प्रश्न सात है, विस्तृतता क्या होती है, उद्यमी समर्थन प्रणाली किस प्रकार उद्यमी विस्तृतता को बढ़ावा देती है।
प्रश्न नंबर नौ है, भारत में व्यवसाय घरानों की भूमिका की चर्चा करें। सो स्टूडेंट्स, यहीं पे आपके असाइनमेंट कंप्लीट होते हैं और अगर आपको इन असाइनमेंट को नोट डाउन करना है तो आप वीडियो को पॉज करके आप इन असाइनमेंट को नोट डाउन भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने डिस्कस करा BTMC 134 उद्यमिता और लघु व्यवसाय के फ्री सॉल्व असाइनमेंट बीस से इक्कीस तक के लिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपको इन असाइनमेंट का PDF चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप कीजिए। व्हाट्सअप नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। और अगर आपको किसी अदर टॉपिक पे वीडियो चाहिए या फिर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जो लाइक, शेयर एंड कमेंट करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या फिर मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को बजाना ना भूलें।